पुश्पा टू में होगा उन्टवा जैसा फार्ड चार्ट बस्टर सॉंग इस बार भी बड़े परदे पर लगेगी आग मचीगा तहल का आएगा बुचाल क्योंकि पुश्पा के पहले पार्ट की तरह मेकर्स ने इस बार भी कुछ मसालीदार शांदार गाने फिल्म में डालने की प्लानिंग की है इस बार भी पुश्पा भाव और एक सुन्दर हसीना मिलकर कमरिया हिलाएंगे जैसा कि सामन्था ने उन्टवा में किया था लेकिन इस बार पुश्पा टू में आइटम सौंग तो डलेगा लेकिन ट्विस्ट के साथ खबर है कि पुश्पा भाव के साथ सामन्था रूथ नहीं ये अक्ट्रिस अब करेंगी दर्शकों को अपने मूव से ठुमकों से घायल देखिए अलो अर्जिन के फेल्म पुश्पा टू की फिलाल शूटिंग चल रही है और ये फेल्म 15 अगस्ट 2024 को रिलीज होने वाली है पिक्चर को लेकर लगातार नए-नए अपडेट सामने आ रहे हैं ये तो बीते दिनों ही बता दिया गया था कि पुश्पा टू में भी आइटम सॉंग होगा जहां पहले इंस्ट्रॉल्मेंट में सामन्था रूत प्रभू के उओ अंटवा ने खूब गर्दा उड़ाय था तो इस बार वही होने वाला है लेकिन सामन्था नहीं पिक्चर में बॉलिवूड एक्ट्रिस की एंट्री हो गई है ऐसे में पुश्पा टू को लेकर महौल तो तयार किया जा रहा है लेकिन फिल्म का काफे हिस्सा अभी शूट नहीं हुआ है ऐसा पता लगा था कि इसके लिए दो अलग-अलग यूनिट लगाई गई है फिलाल आइटम सॉंग के लिए एक बॉलिवूड एक्ट्रिस का नाम भी सामने आया है जो फिल्मों में सिर्फ एक्टिंग से ही नहीं अपने सिजलिंग मूव से भी होशुडाती रहती है रिपोर्ट्स सामने आई है जिसके मुताबिक इस फिल्म में दिशा पतानी की एंट्री हो चुकी है इस बार सामन था नहीं बलकि दिशा पतानी को इस स्पेशल सॉंग के लिए फाइनल किया गया है ये तो शुरुआत से ही कहा जा रहा था कि सिक्वल में मेकर्स आइटम नंबर के लिए किसी नए फेस को ढून रहे हैं वो मिल भी गया है हाना कि दिशा की तरफ से ऐसा कोई भी अलान अब तक नहीं किया गया है लेकिन अगर ऐसा होता है तो ये दिशा पतानी के करियर की बड़ी पिक्चरों में से एक होगी दरसल प्रभास की कलकी 2898 AD में भी दिशा पतानी काम करने वाली है ऐसे में साउथ के दो बड़े स्टार्ट के साथ दिशा के फेल्म पक्की हो गई है हलांकि फेल्म में जो सौंग होगा उसके म्यूजिक और लिरिक्स कैसे होंगे इस पर भी खुलासा नहीं हुआ है साथ ही दिशा सामन्था को रिप्लेस कर रही है इस बात की ऑफिशल अपडेट भी आनी बाकी है अब ऐसे में देखने वाले बात होगी कि दिशा पटानी अगर वाके में इस फेल्म में आइटम नंबर कर रही है तो वो अपने मूवस से किस लेवल पर फ्लोर पर आग लगाती है तहल का मचाती है साथ ही इसको लेकर फाइनल अब्रेट कर तक आता है ये भी देखना रहेगा